हाँ दोस्तों है घंगे अमिद्य आप लोग घर पर होंगे शेफ होंगे स्वक्षित होंगे दोस्तों आप देख सकते हैं मां गंगा की तेज धराएक आगमन फरिकी पवरी में हो चुका है और काफी तेज वेक से वह रही हैं और साथ साथ आप देख सकते हैं काफी संख्या में विद्धी दिखाई दे रहे हैं सद्धालू की और काफी लोग दुक्की लगा रहे हैं मागंगा में आस्ता की आप देख सकते हैं काफी ज़्यादा सद्धालू ही आपको मैं हरकी पोड़ी के दिरिशत दिखा रहा हूँ दोनों तरफ का घाटके और इसके बाद आप लोगों को मैं इस वीडियो में हरकी पोड़ी के साथ हरकी बोड़ी के आसपास की मार्केट आसपास की रहने की विवैस्ता साथ साथ काफी सारे सदालों को पुनकुल आते रहता मेरे पास क्यों कि क्या हमें नमबर वीडियो पीडिये देता हूँ अगर आप भी कुछ इंकुरी करना चाहते हैं के नमबर पे कॉल या वैसेज्टरगरम वेभी आप मैसेज कर सकते हैं जैसे आपके पास विदा हो देख सकते हैं मागंगा की देष धराये buttons earn कर सकते हैं आप आज की आफडेट की और तो मैं अब्डेट्ट सब्से पहले आप लोगो पूणने करने मा कि दर्षन अभित आकले मार्क एक दिखना कर रहा हैं की अविले के में पूञर्च कि धुत्स रहा हूँ घर कि पूर्डी में कि अब मैं आप लोगों को मार्केट से दिखांग यहांसे जिसके आ में गेट इधर से हम लोग जाएंगे विश्णान करेंगे यहां ब्रह्मुकुन के जाने का रास्ता यहीं है अभी आप लोगों को थोड़ा से मार्केट का दरी से भी दिखा रेता हूं काफी जादा लोग यहां पे हैं मार्केट खुला हुआ है इधर से भी हम लोग एंट्री कर सकते हैं यह देखे बारिश हुआ है रात के समय बारिश हुआ था सुबह सुबह में और यह अभी तक पानी यहां पे ठहरा हुआ है बारिश का यह है काफी जादा सदालो यहां पे पुछते थे कि भई आप नई घाड का दरी से दिखाओ तो देखिए नई घाड का दरी से काफी सारे नई बैठे हुए हैं आप देख सकते हैं यह सुबह सुबह के दरी से है और काफी जादा भीड भी है और यह भीड लगी हुई है ख आप लोग को आने में आसानी हो और समझने में आसानी हो और देख सकते हैं काफी ज़्यादा सदालू आज दिखाई दे रहे हैं और सबसे ज़्यादा आप लोग को अस्तिवी सर्जन करने वाले ही दिखेंगे अस्तिवी सर्जन यानि नई खाट में काफी ज़्यादा भीर हो काफी सुन्दर पर्टित हो रही है देखने में दोस्तों अभी मैं आप लोगों को मार्केट का दिखा दिया हूं कुछ और दिखाने वाला हूं जो हरकी पोड़ी के सब्सक्राइस का मार्केट है काभी देखो सुबर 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 अब यह ओपन हो रहे हैं मार्केट का और तो यह मोटी बजार मार्केट है और यहां पर जो घुमें आप यह आपको हरकी पोड़ी के पास ही मिल जाएगा और शुबर सुबर की है इस सुबर काभी साफ भी खुले नहीं है और खुल रहे हैं अब भी मौसम कदरी से आप देख सकते हैं काफी अच्छा मौसम बना हुआ है आज का फृद्वार में मौसम बारिस वाली लग रही लेकिन बारिस नहीं होने के संभाना भी है क्योंकि धूब भी आ गया है और आप देख सकते हैं काफी ज्यादा सा धालू हरकी पोड़ी के ने करते हैं काफी यहाँ होती है यही च्रजन होता है क्या आप इस वे दखा रहा हुँ और आपको तुद्ध दिखाना चाहूं तूँ तुवाहना पर कितना जादा भी लगा हुआ है दिख सकते हैं प्रम्म कुन के पास महीला घाट है महीला घाट बोलते इसको जहां पे काफी ज्यादे सद्धा, लुश्णान रहे हैं और यह है राफ की पॉड़ी के घाट यह आप गाट को काफी जादा भीड आस के देट में दिखाई दे रही है अब देख सकते हैं और अगर आप हरी द्वार आते हैं अगर कार से आ यह तो आपको के वह लोग के वह बार्डर पर थोड़ी परसानी हो सकती है यह परसाणी नहीं के बराभर होगे क्योंकि कह भी गावर्दर को सोट कट तरीके से छोड़ देते हैं और आज अ Smith ही हुआ है कि सदानों बताएं तो यह सकते हैं अगर जरूत नहीं परेगे ज़रूतワ हुआ नहीं हो और सब्सक्रण्य चाहरें अगर बसका सपरकरके आपथे हैं तो आपको यह परसानी यही होगी कि आपको उत्राकरन बॉर्डर तक बश्ट डॉप करें पिर आपको इधर जहां भी आप जाना चाहते हैं लेकिन बसकी वेट करना पड़ेगा आपको थोड़ी अगर बस है भी तो आपको भनने तक वेट करना पड़ सकता इतना परसानी हो सकती है ऐसे को दिक्त उसके बात नहीं होने वाली क्योंकि कापी साइक संस्क्राइबर मेरे आया बस से भी तो उनको कुई परसाइशीं नहीं हुई है बॉर्डर पर और खास दोर पर कोई शेकिंग भी नहीं होती है कपी साथ सब्सक्राबर ट्रेन से आने की कुश्चन कर रहे थे मैं तो ट्रेन का वीडियो बना के ही आपको दिखा देता हूं जिसे कि आपको समझने मासानी हो जाएगा बूत वहां पे लगी होते हैं और चेकिंग वहां पे परसेंट भी नहीं हो रहा है इतलिस्ट वहां पे कि परसेंट नहीं हो रहा है अगर आप लोग नहीं दिखा दूँगा यफिश्व हो रहा है हम आराम से अ तो अगर नहीं हुआ तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली है काफी सासा दालों कहना था कि हम रिशी केस हम मसूरी और उत्रखन में काफी जगा प्लेसे से हम जाना चाहते हैं तो आप देखो रिशी केस जा सकते हो लेकिन अभी देखो थोड़े से बारिस वाली मौसम हो रही है तो बारिस वाली मौसम के वज़े से थोड़ा से रिशी केस मसूरी नेलकन महाद्यों के दर्शन करना थोड़ा से परसानी भरह हो सकता है क्योंकि क्या है देखो बारिस हो रही है और रास्ते बारिस होने के वज़़े से बंद हो जा रहे हैं काफी सार रास्तर बंद हो चु महां पर आपको परसानी हो सकती है अच्छा और कहें पर कुछ परसानी नहीं होने वाली है तो आप देख लें जब भी आना चाहेंगे तब आप मौसम का ध्यान रखें उसके बाद आप पर टूर का अपना प्लान करें तो जबसे ज़्यादा अच्छा होगा